वेलकम टो MSM Creations इस वीडियो में हम फ्लैट ब्रेश से पेंटिंग करेंगे तो इसका लोग बिलकुल इम्रोइडरी जैसा आएगा इस पेंटिंग को करने के लिए जो पेंट है उसमें आप वन डॉप वाटर मिक्स कर लेजे और ब्रेश को बिलकुल स्ट्रेट खड़ा रखना है और उसको नीचे टच करना है तो उससे वो स्ट्रेट लाइन्स बनती जाएगे लाइन्स हमें पास बनानी है ओवलापिंग नहीं करनी है लाइन्स में इसमें जिस तरह से embroidery में shading देते हैं वैसे ही इसमें हम shading देंगे light to dark या फिर dark to light जैसे अगर आप pink के shades ले रहे हैं तो पहले red में white mix करके बिल्कुल light pink बनाईए फिर उसमें थोड़ा red mix करके थोड़ा dark pink और फिर last में red और red से थोड़ा और dark अगर आपको करना है तो red में आप black या brown mix कर सकते हैं तो सबसे पहले light shade की हमने एक दो layer देने के बाद में फिर उसके upper हम darker shade लेंगे फिर उसके एक दो layer अगर हो तो उसके बाद में हम dark shade लेंगे तो यह आपके petals पर depend करेगा कि आपकी petals कितनी बड़ी हैं हुए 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 झाल झाल करने के लिए हम एक साइड लाइट लेंगे और एक तरफ डाक लेंगे तो इसके लिए हम स्लैंटिंग लाइन्स बनाएंगे फ्लावर के स्टेम बनाने में भी हम स्लैंटिंग लाइन्स ही यूज़ करेंगे झाल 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